Hello everyone, welcome to my channel. तो देखिए, आज मैं आपके लिए ना फिर से एक नया प्रोजेक्ट लेके आई हूँ, जो मैंने देखिए टू प्लाई की वूल से बनाया है। और ये मेरी जो क्रोशिया है वो 3.50 mm की है। और हाँ, अगर आपको इससे बड़ा बनाना है तो वो भी मैं आगे ना आपको बताऊंगी। और अगर आप छोटा क्रोशिया लेते हैं तो आपको क्या करना है वो सब मैं आपको अभी आगे ना पूरा का पूरा बताऊंगी। तो ये देखिए, इस तरह से हम लेके इसमें नॉट लगाएंगे और एक दो तीन चार पाँच छः चैन लेंगे और ये लास्ट वाली चैन में डाल के हम ये निकाल लेंगे और ये राउंड बन जाएगा। अब हमें इसमें क्या करना है, एक दो तीन चैन लेनी है और ये एक बार फंदा crochet के ऊपर, दो बार और ये तीन बार, ठीक है। और फिर इन सबको हम एक साथ इस तरह से निकाल देंगे। फिर से ये लेंगे, इसी में डालेंगे और ये एक बार फंदा crochet के ऊपर, ये दो बार और ये तीन बार, और इन्हें हम सबको एक साथ इस तरह से निकाल देंगे, ठीक है। तो इसी तरह से हमें है ना ये पफ बनाते जाना है। तीन तीन बार हम फंदे को crochet के ऊपर लेंगे और सभी को एक साथ निकाल देंगे। तो ये हमारे तीन बन गए हैं। ऐसे ही ये देखिए, एक दो तीन, तीन बन गए। ऐसे ही हम है ना और बना लेंगे। टोटल हम इसमें आठ बनाएंगे। तो ये देखिए, टोटल हमने इसमें एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ बना लिए और ये लास्ट में चैन में डाल के हम इसे इस तरह से जॉइंट कर देंगे। फिर हम इसमें एक चैन लेंगे और ये इसमें डाल के निकाल देंगे और ये दोनों पफ के बीच में ले जाके हम इसे इस तरह से निकाल देंगे। तो ये यहाँ आ गए हम। फिर इसमें हमें ना तीन चैन लेनी है और ये एक बार फंदा crochet के ऊपर, दो तीन, तीन बार हो गया। और उसके बाद में हम इन सबको एक साथ ऐसे निकाल देंगे और फिर से इसी में डाल के एक और बार हम ये तीन बार फंदे crochet के ऊपर लेंगे और इन सबको ऐसे निकाल देंगे। तो ये दो पफ हमें एक में बनाने हैं। फिर अगले वाले पे जाएंगे और यहाँ पे भी हम इस तरह से तीन बार फंदे लेंगे, इसे निकाल देंगे और फिर से इसी में डालेंगे और ये देखिए तीन बार हो गया। इन्हें भी हम एक साथ ऐसे निकाल देंगे। तो ये देखिए एक में हमें दो दो बार ये पफ बनाने हैं, ठीक है। ये देखिए इस तरह से, ठीक है।
तो ये पूरे में ऐसे ही बना के फिर मैं दिखाती हूँ आगे क्या करना है। तो ये देखिए यहाँ तक हो गया। अब हम चैन में इसे डालेंगे और इस तरह से जॉइंट कर देंगे। ठीक है, ये देखिए ये जॉइंट हो गया। जॉइंट होने के बाद हमें है ना क्या करना है, फिर से इसे है ना सिंपल फंदा निकाल के ये देखिए ये डालेंगे, सिंपल ही निकाल देंगे और ये अगले वाले पे हम ले जाएंगे। यहाँ पे हमें ना फिर से तीन चैन बनानी है और इसी तरह से है ना तीन फंदे लेके हमें पफ बनाना है। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। फिर इसी में डालेंगे, एक और पफ बनाएंगे इस तरह से। तो ये एक में दो पफ हो गए। फिर अगले वाले में हमें ये पफ सिर्फ एक बार बनाना है इस तरह से, ठीक है। एक बार हो गया। फिर अगले वाली चैन पे जाएंगे, इसमें हमें पफ जो बनाना है वो दो बार बनाना है। दो तीन, ये हो गया। इसमें हमें दो बार बनाना है। इससे आगे वाले में हमें एक बार बनाना है। तो ये इस तरह से, तो ऐसे ही ये हम पूरा कंप्लीट करेंगे। तो पूरा कंप्लीट करके फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमारा है ना ये पूरा का पूरा बन गया है इसी तरह से। अब हम चैन में डाल के इसे इस तरह से जॉइंट कर देंगे। अब आप इसे ना थोड़ा सा ध्यान से देखना तो आपको समझ आएगा कि हमें इसमें आगे क्या करना है। हमें इसमें ना ऐसे आगे नहीं जाना है, हमें इसमें इस तरह से पीछे जाना है, फंदा लेना है और इसे निकाल देना है, ठीक है। फिर दूसरा फंदा हम इस पफ के ऊपर लेंगे, डालेंगे और ये दोनों को ऐसे निकाल देंगे। फिर अगला फंदा दोनों पफ के बीच में लेंगे इस तरह से और ये निकाल देंगे। हमें आगे की तरफ नहीं बढ़ना है, पीछे की तरफ बढ़ना है, ठीक है। अब ये पफ के ऊपर लेंगे और इसे निकाल देंगे। अगले वाला पफ से आगे लेंगे और इसे दोनों को इस तरह से निकाल देंगे, ठीक है। उससे अगले वाला पफ के ऊपर लेंगे और ये निकाल देंगे। फिर उससे आगे वाला पफ के दोनों के बीच में लेंगे और इन दोनों को निकाल देंगे, ठीक है। तो ये इस तरह से ना छोटी सी है ना डोली सी बनती हुई चली जाएगी। तो ये ऐसे ही हमें ना कंप्लीट करना है। ये देखिए ये फंदा लिया और निकाल दिया, फिर अगले में डालेंगे पीछे की साइड में और इसे लेंगे और निकाल देंगे। तो ऐसे ही ये पूरा राउंड हमें कंप्लीट करना है। तो पूरा राउंड कंप्लीट करके फिर दिखाती हूँ।
तो ये देखिए हमारी है ना पूरी की पूरी है ना, ये देखिए कितनी क्लियर हमारी पूरी की डोली इसकी है ना चारों तरफ बन के है ना तैयार हुई है, मतलब गोलाई में पूरे में, ठीक है। उसके बाद में हमें क्या करना है, एक दो तीन, तीन चैन लेनी है और जो ये देखिए ये वाली जगह है ना यहाँ पे, ये जो हमारे ये पफ है यहाँ पे इस तरह से डाल के हमें एक डबल क्रोशिया, फिर से देखिए इसी पफ में इस तरह से बीच में डालेंगे और इसके आगे एक और डबल क्रोशिया, फिर ये देखिए बीच में डालेंगे। और ये आप जब इस तरह से देखेंगे ना तो ये पफ के बीच में ना जगह है ये वाली, तो हम ये इस तरह से इसमें से निकाल के यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाएंगे। और फिर अगले वाले पफ में, इसी पफ में देखिए, फिर इसी पफ में ना बीच की तरफ से डालेंगे और इसे ऐसे निकाल के यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर देखिए यहाँ से देखिए दोनों पफ में जो जगह है उसमें डालेंगे और इस पफ के बीच में से निकाल के हम ये इस तरह से डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से देखिए इस तरह से डालेंगे उसके बीच में पफ में और ये दूसरी साइड से निकाल के हम डबल क्रोशिया बना देंगे। आपको समझ आ गया? देखिए एक बार ऐसे डालना है और ये पफ के बीच में से लेना है और एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर दूसरे के लिए हमें पफ के बीच में डालना है और दूसरी साइड से निकाल के हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ऐसे ही हम इसमें है ना यहाँ तक थर्टी एट डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो देखिए जैसे इसमें हमारे चार दो दो आठ आठ डबल क्रोशिया बन चुके हैं और थर्टी डबल क्रोशिया और बनाने हैं। तो इसमें टोटल जो थर्टी एट डबल क्रोशिया है वो जहाँ तक बनते हैं वहाँ तक हमें ये बनाना है। उसके बाद क्या करना है वो दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमने है ना इसमें थर्टी एट ये डबल क्रोशिया बना लिए हैं। या फिर आप इसे ऐसे भी देख सकते हैं जैसे हमने यहाँ से शुरू किया है इस वाले पफ से ये बनाना। तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच पफ में हमें नहीं बनाना है और सब में हमें डबल क्रोशिया बनाना है, ठीक है। तो ये आप इस तरह से भी देख सकते हैं। तो सेम इसी तरह से है ना बना के हमने ना एक और बना लिया है ये, ये देखिए ये हमने एक और बना लिया है सेम तरीके से। ये देखिए कोई भी सेम टू सेम है, इसमें हमने कुछ भी अलग नहीं बनाया है। और इसे हम इस तरह से एक दूसरे के ऊपर ऐसे रख देंगे, ठीक है।
और इसे लेके हम देखिए दूसरे वाला जो हमने बनाया है ना, उसका जो हमारा फर्स्ट वाला ये डबल क्रोशिया है, इसमें डाल के इन दोनों को एक साथ हम कर लेंगे। अब ये सारे जो डबल क्रोशिया हैं ये दोनों के हैं, इस तरह से ये दोनों में डबल क्रोशिया हैं। अब हमें क्या करना है, देखिए ये पीछे की तरफ दोनों डबल क्रोशिया में डालना है फंदे को और निकाल देना है। फिर अगले वाले दोनों डबल क्रोशिया हुए पीछे की साइड से इसे निकालना है और इस तरह से निकाल देना है। ये देखिए दोनों में डाल रहे हैं हम, निकाल रहे हैं, ये दो फंदे हो गए और इन्हें इस तरह से निकाल लिया, ठीक है। फिर ये देखिए पीछे हमने दोनों में डालेंगे। ये देखिए मैं आपको डाल के ना थोड़ा दिखा देती हूँ। देखिए ये पीछे की साइड से हम ये इसमें भी और इसमें भी दोनों में हम इस तरह से इन्हें डाल रहे हैं, ठीक है। तो ये पीछे की साइड से ऐसे डाल रहे हैं और निकाल देंगे, ठीक है। तो ये ऐसे ही हमारा बनता चला जाएगा। ये देखिए निकाल दिया, ये फिर से हमने दोनों में डाला और दोनों में डाल के ये निकाल दिया। तो ये भी हमारी देखिए डोली सी है ना बनती चली जाएगी और ये दोनों इस तरह से जुड़ जाएंगे। तो ये पूरे में बना के फिर दिखाती हूँ, जितने ये डबल क्रोशिया है ना ये पूरे में बना लेंगे। फिर हमें क्या करना है वो बताती हूँ। तो ये देखिए हमारा है ना ये पूरा का पूरा ये बन के तैयार हो गया है, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, इस तरह से एक चैन लेंगे और ये हम पफ को इस तरह से रुक जाइए, हम एक दो, ये एक चैन शुरू में ली थी, दो ये हो गई, तीन, तो ये टोटल हमने चार चैन ले ली है, सॉरी तीन चैन लेंगे और तीन चैन लेके ये इसी में डाल के हम इस तरह से है ना एक बार फंदे को crochet के ऊपर लेंगे, ये दो बार और ये तीन बार, और इन सबको हम इस तरह से निकाल देंगे, ठीक है। फिर हम एक दो तीन चैन लेंगे और जो हमने ये ना पफ को एक साथ निकाला था, देखिए इसमें डाल के हम फिर से है ना फंदे को crochet के ऊपर तीन बार लेंगे, दो ये दो बार हो गया और ये तीन, और इसे सारों को एक साथ निकाल देंगे। फिर से यहाँ पे ना तीन चैन लेंगे और ये देखिए जहाँ पे हमने पफ में निकाला था उसी में डाल के तीन बार फंदे हम crochet के ऊपर लेंगे, इन्हें सबको निकाल देंगे इस तरह से। तो इसकी है ना ये बेल्ट बनाएंगे हम ऐसे, तो जितनी बड़ी हमें बेल्ट बनानी है उतनी मैं बना लेती हूँ और फिर इसे क्या करना है वो दिखाती हूँ आपको।
तो ये देखिए हमने ये इतनी बड़ी रखी है, मुझे लगता है एक पफ और बना लेती हूँ इसमें। सेम तरीके से ही हमें एक, दो और ये तीन, ठीक है। तो इन्हें पफ को एक साथ निकाल देंगे और इसे है ना हम दूसरी साइड में, जो ये बीच वाला है ना हमने जहाँ से शुरू किया था वो दूसरी साइड में डाल के हम इसे इस तरह से जॉइंट कर देंगे, ठीक है। जॉइंट करके अच्छे से फिर हम इसे कट कर देंगे। तो ये देखिए हमारा है ना पूरा बन के है ना कितना प्यारा सा छोटू सा पर्स बन के पूरा तैयार हुआ है और ये बहुत सुंदर लगता है देखने में। अब हम इसमें क्या करेंगे, इसके यहाँ से है ना बीच देख लेंगे और ये बीच में डाल के ये जॉइंट करेंगे पहले फंदे को इस तरह से, और जॉइंट करने के बाद हम यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। अगर आपका है ना बटन बड़ा है तो आप है ना ज़्यादा चेन बना लीजिए। अगर आपका बटन छोटा है तो आप छोटी चेन बना लीजिए और ये अगले वाले में डाल के इस तरह से इसे जॉइंट कर दीजिए, ठीक है। तो ये हमारी चेन बन के तैयार हो गई है। अब हम मैं जो इसमें बटन लगाने वाली हूँ वो थोड़ा बड़ा है, तो इसे बटन क्या करेंगे, जहाँ पे हमने ये चैन बनाई है ना उसी के सामने यहाँ पे इस तरह से डाल के और ये वाला जो हमारा बटन है ये हम इसमें जॉइंट कर देंगे। वो किस लिए कि अगर हम इसमें ना कोई कॉइन या कुछ रखें तो वो निकले ना। तो ये इस तरह से हम डाल के इसमें ना बटन जॉइंट कर देंगे, ठीक है। तो ये करके पीछे हम नॉट लगा देंगे और नॉट लगाने के बाद हम ये यहाँ पे सारी उनको एक साथ सारी कट कर लेंगे, फिर दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए हमारा है ना पूरा बन के ना ये तैयार हो गया है। ये अब हम साइड में रख देते हैं और ये देखिए इसमें इस तरह से हम डाल लेंगे और ये हमारा पूरा का पूरा है ना, ये देखिए कितना प्यारा सा पर्स बन के तैयार हो गया है। और जितना समय मुझे आप बनाने में लगा है फटाफट से ये बन के तैयार हो जाता है और एकदम लुक कितना अच्छा देता है ना नीचे से भी। अगर आप इसे ना अपनी किसी मैचिंग में भी बनाने होंगे तो बड़ा अच्छा लगेगा। ये देखिए अंदर से भी इसमें काफ़ी स्पेस हो जाता है तो सामान आ जाएगा। और ये देखने में भी है ना एकदम छोटू मोटू सा पर्स बहुत सुंदर लगता है। ये देखिए हम इसे है ना इस तरह से रखेंगे भी तो ये काफ़ी है ना क्यूट और सुंदर सा है ना लगता है। ये देखिए तो आपको ये कैसा लग रहा है मुझे एक अच्छा सा कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं एक नई और अच्छी वीडियो के साथ। और हाँ, मैं इसमें आपको बता दूं, इसमें पूरी है ना दस ग्राम ऊन हमारी लगी है और ये बन के ना तैयार हो गया है। तो चलिए इसी तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आप, और लाइक ज़रूर कर देना अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो। Bye everyone and thanks for watching.